नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh Shakya paper hacker YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो अब आज हम लोग देखने वाले हैं मनोविज्ञान में जो BA 1st semester है उसमें सेकंड क्वेश्चन देखने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि कल मैंने एक क्वेश्चन करा दिया था, ठीक है। तो आइए देखते हैं जो दूसरा क्वेश्चन है वो क्या है। अगला क्वेश्चन है मनोविज्ञान के क्षेत्र का वर्णन कीजिए। क्या है? मनोविज्ञान के क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो हम जानेंगे कि मनोविज्ञान के क्षेत्र क्या है, क्या क्या है उनके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो देखते हैं। तो सबसे पहले तो ये बात है कि मनोविज्ञान के दो क्षेत्र माने गए हैं, सबसे यानी शैक्षिक क्षेत्र और दूसरा जो है वो प्रायुक्त मनोवैज्ञानिक क्षेत्र है। प्रायुक्त मनोविज्ञान का क्षेत्र है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि शैक्षिक क्षेत्र क्या होते हैं, ठीक है, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो शैक्षिक क्षेत्र में दे रखा है, पहला है विकासात्मक मनोविज्ञान, यानी विकासात्मक मनोविज्ञान, ठीक है, इसके बारे में देखेंगे। विकासात्मक मनोविज्ञान मनोविज्ञान के अंतर्गत बाल्यावस्था से वृद्धावस्था तक का अध्ययन विकासात्मक दृष्टिकोण से किया जाता है। क्या है कि इसमें विकासात्मक मनोविज्ञान में क्या है कि इस विकासात्मक मनोविज्ञान में बाल्यावस्था से वृद्धावस्था तक अध्ययन किया जाता है, ठीक है। मनोविज्ञान में इसमें क्या है, बच्चा जब जन्म लेता है उसके बाद से जब बूढ़ा होता है उसके बारे में समस्त जानकारियां, समस्त परिस्थितियों के बारे में जानकारी विकासात्मक मनोविज्ञान में मिलती है, ठीक है। इसमें मानव विकास के लगभग प्रत्येक क्षेत्र जैसे बौद्धिक विकास, ठीक है, बुद्धि का विकास, पेशीय विकास, पेशियों का विकास, संवेगिक विकास, संवेग संवेगों का विकास, सामाजिक विकास यानी समाज में जो भी है विकास, और भाषा का विकास आदि का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अगला है दैहिक मनोविज्ञान, ठीक है। दैहिक मनोविज्ञान, इसमें प्राणी के व्यवहार के दैहिक निर्धारकों तथा प्रभावों का अध्ययन किया जाता है। प्राणी के व्यवहार, दैहिक निर्धारकों का तथा प्रभावों का अध्ययन किया जाता है। यानी कि वह शास्त्र जिसमें मनुष्य के शरीर से रिलेटेड जो भी शरीर की बनावट उससे रिलेटेड अध्ययन किया जाता है वो विकासात्मक मनोविज्ञान में।
उसमें दैहिक मनोविज्ञान में आता है, ठीक है। दैहिक मनोविज्ञान की एक ऐसी शाखा है जो जीव विज्ञान से घनिष्ठ रूप से संबंधित है। अब देखो मैंने बताया शरीर से संबंधित जो भी वो आते हैं, विकास आते हैं, ठीक है, शरीर का विकास, मस्तिष्क और जो भी है शारीरिक विकास, ठीक है, वो सब यानी इसमें आता है। तो ये जो है जीव विज्ञान से रिलेट कर दिया क्या, दैहिक मनोविज्ञान, ठीक है। अगला है प्रयोगात्मक मनोविज्ञान। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान मनोविज्ञान का एक ऐसा कार्य क्षेत्र है जिसमें प्राणी के उन सभी व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है जिन पर प्रयोग करना संभव हो, जिन पर प्रैक्टिकल किया जा सके, उन पर अध्ययन किया जाता है। किसमें? प्रयोगात्मक मनोविज्ञान में, ठीक है। जैसे दृष्टि यानी देखना, श्रवण सुनना, चिंतन, सीखना आदि व्यवहारों का प्रयोगात्मक अध्ययन प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। यानी देखना, सुनना, सीखना आदि जैसे व्यवहारों पर प्रयोगात्मक मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है, ठीक है। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान में मानव एवं पशुओं पर प्रयोग करके व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। अब जैसे प्रैक्टिकल करेंगे तो क्या मानव पर करेंगे या फिर पशुओं पर करेंगे, ठीक है। वैसे पशु ज़्यादा सही रहते हैं प्रैक्टिकल करने के लिए मानव की अपेक्षा। अगला है परिणात परिणात्मक मनोविज्ञान, ठीक है। इसमें मानव व्यवहार को समझने तथा उसका अध्ययन करने में गणितीय सांख्यिकी तथा परिमाणात्मक विधियों का प्रयोग किया जाता है। कोई निश्चित परिमाण निकले, ठीक है, उन विधियों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। यह क्षेत्र व्यवहारिक सांख्यिकी, मनोविज्ञान परीक्षण का विकास आदि से संबंधित है। व्यवहार व्यवहार से, सांख्यिकी से, मनोवैज्ञानिक परीक्षणों से संबंधित है, ठीक है। अगला है व्यक्तित्व मनोविज्ञान। व्यक्तित्व मनोविज्ञान, इसका संबंध व्यक्ति तथा व्यक्तियों के मध्य भिन्नता के अध्ययन से होता है। यानी कि क्या है, इसका संबंध व्यक्तित्व का है, व्यक्तियों के बीच जो भिन्नता पाई जाती है उससे है, ठीक है। हर एक प्राणी अलग अलग प्रकार का होता है, ठीक है। व्यक्तित्व के गुणशीलों का अध्ययन, जैसे कोई चरित्रवान है, कोई चरित्रहीन है, ठीक है, ये इनका अध्ययन किया जाता है। व्यक्तित्व का मापन, व्यक्तित्व का मापन किया जाता है, इसका अध्ययन किया जाता है। करने में व्यक्तित्व मनोविज्ञान की रुचि रहती है, ठीक है। ये सब करने में क्या है, व्यक्तित्व मनोविज्ञान सबसे ज्यादा अग्रसर रहता है, ठीक है।
अगला जो है समाज मनोविज्ञान। समाज मनोविज्ञान के अंतर्गत समाज में व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। समाज मनोविज्ञान में क्या है कि व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन, अच्छा व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन समाज में ही तो किया जाएगा। समाज में चार लोगों के बीच बैठेगा, ठीक है, चार लोगों से मिलेगा, उसकी अच्छी आदतें, उसकी बुरी आदतों का पता चलेगा। तो ये क्या है, समाज में ही तो होता है, ये समाज के अंतर्गत आता है, ठीक है। व्यक्ति पर समूह का प्रभाव, समूह पर व्यक्ति का प्रभाव, यानी क्या है, समाज में बहुत सारे लोग होते हैं, व्यक्ति का समूह होता है, ठीक है, तो उस व्यक्ति पर समाज का प्रभाव कैसा पड़ रहा है और समाज का उस व्यक्ति पर प्रभाव कैसा पड़ रहा है, ठीक है। व्यक्तिगत अंतःक्रियाओं, अंतर्वैयक्तिक पसंद, पूर्वग्रह, अभिव्यक्ति परिवर्तन, भीड़ आदि इसके प्रमुख विषय हैं। अंतःक्रियाओं, अंतर्वैयक्तिक, अंतर से, पसंद से, पूर्वाग्रह से, अभिवृत्ति से, परिवर्तन से, भीड़ आदि इसके प्रमुख विषय बने हुए हैं, ठीक है। अगला है संज्ञानात्मक मनोविज्ञान। इसमें मानव की मानसिक प्रक्रियाओं, यानी कि इसमें मानव की जो मानसिक प्रक्रियाओं पर अध्ययन किया जाता है, जैसे चिंतन, चिंतन करना, सीखना, ठीक है, बुद्धि, स्मृति, याददाश्त आदि का अध्ययन किया जाता है। मानव व्यवहार की वैज्ञानिक व्याख्या उद्दीपक अनुक्रिया संबंध के आधार पर संतोषप्रद ढंग से की जाती है। एक संतोष मतलब जो <coughs> एक, एक सरल ढंग से की जाती है, ठीक है। अगला है असामान्य मनोविज्ञान। इसमें असामान्य व्यवहार के कारण लक्षण, उस असामान्य व्यवहार के कारण उसके लक्षण पता चलते हैं, ठीक है, लक्षणों का ज्ञान होता है, ठीक है, उसके व्यक्ति के प्रकार के आदि का अध्ययन किया जाता है। इन व्यवहारों को समझने के लिए उनके लक्षणों का क्रमबद्ध अध्ययन करते हैं, यानी उसके व्यवहारों को समझने के लिए उसके लक्षणों को सबसे पहले देखते हैं, क्या है उसके लक्षण, ठीक है। तथा उत्पत्ति के कारणों को समझने के लिए व्यक्ति की जैविक पृष्ठभूमि, मनोवैज्ञानिक पृष्ठभूमि तथा सामाजिक संस्कृति पृष्ठभूमि का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। यानी कि समाज, समाज में जो उसकी छवि है, ठीक है, और क्या देखा है, मनोवैज्ञानिक जो भी पृष्ठभूमि है उसका अध्ययन विस्तृत रूप से, एक विस्तार रूप से किया जाता है, उसके बारे में सारा कुछ जाना जाता है, ठीक है।
अगला है शिक्षा मनोविज्ञान, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत शैक्षिक प्रक्रियाओं के मनोवैज्ञानिक पहलुओं का अध्ययन किया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान के अंदर क्या है? शैक्षिक प्रक्रियाओं के मनोवैज्ञानिक पहलुओं का अध्ययन किया जाता है। सीखना, जैसे कि सीखना, ठीक है, शैक्षिक निष्पादन में व्यक्तिगत भिन्नताएं, शिक्षक छात्र के छात्र अंतःक्रिया, मानी शिक्षक और छात्र में कैसा बॉन्ड है, अंतःक्रिया कैसी कर रहे हैं आपस में, ठीक है। शिक्षकों का मानसिक स्वास्थ्य, छात्रों का मानसिक स्वास्थ्य, यानी शिक्षकों का मानसिक स्वास्थ्य क्या है और छात्रों का मानसिक स्वास्थ्य क्या है आदि का अध्ययन किया जाता है। किसमें किया जाता है? शिक्षा मनोविज्ञान में किया जाता है। अगला जो मैंने दूसरा पार्ट बताया था आपको वो था प्रायुक्त मनोविज्ञान, यानी मनोविज्ञान के दो पार्ट में अध्ययन किया जाता है। एक तो मैंने शैक्षिक मनोविज्ञान बताया और दूसरा है प्रायुक्त मनोविज्ञान, ठीक है। प्रायुक्त मतलब प्रयोग एक प्रकार से, ठीक है। यह मनोविज्ञान का ऐसा क्षेत्र जिसमें मनोवैज्ञानिक व्यक्तियों तथा समूह की मनोवैज्ञानिक समस्याओं के समाधान हेतु अपने कौशल एवं शोध का उपयोग करते हैं। क्या है? मनोवैज्ञानिक समस्याओं का निवारण करने के लिए अपने कौशल एवं शोध का क्या करते हैं? उपयोग करते हैं, ठीक है। इसमें निम्नलिखित शाखाओं को सम्मिलित किया गया। आइए अब इसकी शाखाओं को देखते हैं कौन-कौन सी शाखाएं हैं। तो नंबर एक है नैदानिक, नैदानिक मनोविज्ञान, ठीक है। तो आइए देखते हैं नैदानिक मनोविज्ञान है क्या। नैदानिक मनोविज्ञान का प्रमुख कार्य है मनोवैज्ञानिक समस्याओं से ग्रस्त व्यक्तियों को ठीक करना। यानी क्या है, नैदानिक मनोविज्ञान का मुख्य प्रमुख कार्य जो है मनोवैज्ञानिक जो समस्याओं से ग्रस्त व्यक्ति है, यानी जो पीड़ित है उससे, उसका क्या है, निदान करना, उसे ठीक करना, ठीक है। एक नैदानिक मनोवैज्ञानिक शोध, निदान एवं उपचार तीन प्रकार के कार्य करता है। यानी जो एक नैदानिक मनोविज्ञान है, वैज्ञानी है, ठीक है, वो तीन प्रकार के शोध एवं उपचार करता है। कौन कौन से शोध करता है, निदान करता है एवं उपचार करता है, ठीक है। ये तीन प्रकार के कार्य करता है।
अगला है परामर्श मनोविज्ञान, ठीक है। परामर्श मनोविज्ञान व्यक्ति के संवेगिक असंतुलन तथा यानी क्या है, संवेगों पर, असंतुलन पर तथा व्यक्तिगत समस्याओं को दूर करने का प्रयास करता, उसकी पर्सनल उसकी पर्सनल समस्याओं को दूर करने का प्रयास करता है। कौन करता है? परामर्श मनोविज्ञान, ठीक है। साथ ही यह व्यक्ति की सापेक्षिक कमजोरियों तथा गुणों को प्रकाश में लाता है, यानी कि क्या है, जो उसकी सापेक्षिक यानी जो छोटी छोटी कमजोरियां हैं जो छुपी हुई हैं, ठीक है, उनको क्या है, कमजोरियों को प्रकाश में लाता है, उन्हें बाहर निकालता है, ठीक है। इसके लिए वह मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का उपयोग करता है, ठीक है। इसी के लिए वह मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का उपयोग करता है, क्योंकि उनकी जो समस्याएं हैं, उनकी दबी हुई जो चेष्टाएं हैं, उनको बाहर लाने के लिए ये परामर्श मनोविज्ञान क्या है, बाहर निकालता है, ठीक है। जैसे कोई परामर्श देता है तो तुम्हारे कमजोरी के बारे में पहले जानेगा तभी तो कोई परामर्श देगा, ठीक है। तो उसको क्या है, ये कमजोरियों को है बाहर निकालती है परामर्श मनोविज्ञान, ठीक है। अगला है औद्योगिक एवं संगठनात्मक मनोविज्ञान। औद्योगिक मनोविज्ञान के अंतर्गत उद्योगों में कार्यरत कर्मचारियों की मनोवैज्ञानिक समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। यानी कि क्या है, जो भी उद्योगों में, जो भी उद्योग धंधों में कार्यरत कर्मचारी हैं, ठीक है, फैक्ट्री में काम करने वाले जो भी व्यक्ति हैं, उनके बारे में क्या है अध्ययन, उनकी समस्याओं के बारे में अध्ययन किया जाता है, ठीक है, तथा उनका समाधान किया जाता है, तथा उनको निदान दिया जाता है, उनका समस्या का समाधान किया जाता है, ठीक है। संगठनात्मक मनोविज्ञान में मनोवैज्ञानिकों की रुचि केवल उद्योग में ही नहीं होती। जरूरी नहीं है कि ये उद्योगों में ही इनकी रुचि हो, और भी जगह होती, जैसे कि वरन अन्य संगठनों में भी होती है। एक नवीन शाखा अभिव्यक्ति मनोविज्ञान है जिसमें कर्मचारियों एवं मशीनों के <coughs> डिजाइन के मध्य समायोजन पर बल दिया जाता है। क्या किया जाता है कि कर्मचारियों एवं मशीनों, उसकी डिजाइन, ठीक है, के मध्य समायोजन पर बल दिया जाता है, ठीक है, यानी एक समायोजन बैठाया जाता है कर्मचारियों और मशीनों के मध्य, ठीक है। अगला है सैन्य मनोविज्ञान, ठीक है। सैन्य क्षेत्र में मनोविज्ञान का प्रयोग सबसे पहले अमेरिका में किया गया। अब जैसे सेना के, सैन्य मतलब सैन्य मतलब सेना के क्षेत्र में, ठीक है, सेना के क्षेत्र में जो सबसे पहला प्रयोग किया था वो किया था अमेरिका के लोगों ने, ठीक है, अमेरिका के मनोवैज्ञानिकों ने, ठीक है।
भारत में द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात, भारत में जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ उसके बाद से सैन्य क्षेत्र में मनोविज्ञान का उपयोग किया गया। ठीक है, क्या है कि जब भारत में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उसके बाद से किया जा रहा है, जबकि अमेरिका में सबसे पहले से किया जा रहा है। ठीक है, सबसे पहले अमेरिका ने शुरू किया था सैन्य क्षेत्र में मनोविज्ञान का प्रयोग। भारत सरकार द्वारा रक्षा मंत्रालय के अधीन डायरेक्टरेट ऑफ साइकोलॉजिकल रिसर्चर नामक एक अलग विभाग खोला। क्या है, रक्षा मंत्रालय ने एक अलग विभाग खोला जिस विभाग का नाम था डायरेक्टरेट ऑफ साइकोलॉजिकल रिसर्चर। ठीक है, डायरेक्टरेट ऑफ साइकोलॉजिकल रिसर्चर एक अलग विभाग खोला गया। ठीक है, उपरोक्त के अतिरिक्त मनोविज्ञान की कुछ नवीन शाखाओं का भी विकास हो रहा है। यानी कि जो भी अभी आपने ऊपर जो भी पढ़ा है, जिस जो भी जिन भी शाखाओं के बारे में जाना है, इनके अतिरिक्त और भी कई शाखाओं का जो विकास हो रहा है। ठीक है, जिनमें कौन कौन सी शाखाएं हैं? पर्यावरणीय, पर्यावरण से संबंधित, मनोविज्ञान, ठीक है, मनोविज्ञान से संबंधित, स्वास्थ्य मनोविज्ञान, ठीक है, न्यायिक मनोविज्ञान, खेलकूद मनोविज्ञान, ठीक है, राजनीतिक मनोविज्ञान आदि। यानी कि पर्यावरण के क्षेत्र में मनोविज्ञान, ठीक है, और स्वास्थ्य के क्षेत्र में मनोविज्ञान, ठीक है, न्यायिक क्षेत्र में मनोविज्ञान, खेल कूद मनोविज्ञान और है राजनीतिक मनोविज्ञान। ठीक है, इन क्षेत्रों में भी मनोविज्ञान का प्रयोग किया जा रहा है। ठीक है, तो मैं आशा करता हूं कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी और आपको समझ में भी आया होगा। तो लाइक करके बताइएगा कैसी लगी है क्लास। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय।